नमस्कार, आज हम बात करेंगे बहुनेत्र फल के बारे में। आप बोलेंगे ये क्या है? बहुनेत्र फल मतलब जिसको आप Pineapple बोलते हैं, Pineapple या फिर अनानास, अनानस, इस तरह के भी शब्द कहे जाते हैं। तो ये जो Pineapple होता है, इसके आयुर्वेदिक क्या प्रॉपर्टीज़ है या आयुर्वेद में इसके क्या क्या फ़ायदे बोले गए हैं और किन लोगों के लिए ज़्यादा फायदेमंद है, जानेंगे आज इस वीडियो में। स्वागत है आप सभी का mishraveda में और आज का टॉपिक है अनानास या फिर Pineapple के बारे में। इसके फायदे बताते हुए आयुर्वेद में इसे गुरु स्निग्ध बोला है, मतलब जो पका हुआ इसका फल मिलता है वो गुरु स्निग्ध होता है और ये मीठा होता है, थोड़ा सा खट्टे मीठे टेस्ट का होता है, इसलिए तो हम इसको भर भर के खाते हैं। तो गुरु स्निग्ध होने के कारण ये क्या करता है, वात और पित्त रिलेटेड जो भी बीमारियां हैं, तो आप में से ऐसे लोग जो कि दुबले पतले कमज़ोर है, वायु और पित्त की बहुत तकलीफ़ होती है, मतलब हवा से भी तकलीफ़ होती है, गर्मी में भी तकलीफ़ होती है, और वायु और पित्त वाला नेचर होने के कारण बहुत ज़्यादा हड़बड़ी में रहते हैं, बहुत ज़्यादा गुस्सैल होते हैं, उन सारे लोगों के लिए ये बहुत अच्छा है। बाय नेचर आयुर्वेद में इसे शीत वीर्य कहा गया है, मतलब इसकी जो नेचर या इसका जो तासीर होता है वो आयुर्वेद में ठंडा या शीत वीर्य कहा गया है, तो इसलिए वात और पित्त दोनों लोगों के लिए ये बहुत अच्छा फायदेमंद रहेगा। इसके फायदे बताते हुए आयुर्वेद में इसे रोचन, दीपन, अनुलोमन इस तरह के शब्द बोले, मतलब ये खाने में बहुत अच्छा टेस्टी लगता है, मज़ा आता है। तो आप में से जो भी लोगों ने इसे खाया होगा जानते होंगे कि इसे खाने में मज़ा आता है। दीपन, ये भूख बढ़ाने का काम करता है, तो आप में से ऐसे लोग जिनको भूख नहीं लगती और कुछ टेस्टी चीज़ खाना चाहते हैं जिससे कि आपकी भूख खुलने में मदद मिले, तो इसे खा सकते हैं। ये अनुलोमन करने का काम करता है, तो ऐसे लोग जिनको पेट में गैस बहुत फंसा रहता है या बहुत ज़्यादा सूखा मल होता है, कड़क मल होता है और गैस निकलती नहीं, अटकी रहती है, ऐसे लग रहा है पेट में बस वायु का गोला घूम रहा है, इस तरीके की जो कंप्लेंट करते हैं उन सभी लोगों को अगर अनानास खाएंगे तो अच्छे से भूख भी खुलेगी और जो गैसेस फंसी हुई है वो निकलने में ये मदद करेगा। इसे इसे बल्यम वातहरम ऐसे करके कहा गया है, अर्थात ये स्ट्रेंथ बढ़ाने का, ताकत बढ़ाने का काम करता है। तो आप में से ऐसे लोग जो कि बहुत जल्दी थक जाते हैं, बहुत जल्दी जिनको फटीग होने लग जाता है कि सुबह उठते हैं, काम वाम करते हैं, थोड़ा अच्छा लगता है, बट जैसे ही दो ढाई घंटा हुआ बस लगता है कि बैटरी लो हो गई, या जो ऐसे कंप्लेंट करते हैं कि पहले बहुत अच्छा लगता था, पहले बहुत एनर्जी लगती थी, बट अब बॉडी डाउन होने लग गई है, स्पेशली चालीस पैंतालीस की एज के बाद, मतलब जैसे जैसे थोड़ा एजिंग शुरू होता है और वो बोलते हैं कि आजकल ना हम बहुत जल्दी थक जाते हैं, शरीर में ताकत ही नहीं लगता, बॉडी एकदम वीक सी लगती है, उन सारे लोगों के लिए ये बहुत अच्छा है। ये वायु को कम करता है, तो वात रिलेटेड जो भी बीमारियां हैं कि वेट लॉस हो रहा है या फिर बहुत ज़्यादा शरीर में दर्द हो रहा है, बहुत ज़्यादा गैसेस होने लग गई है, कोई बीमारी के कारण शरीर एकदम सूखने लग गया है, उन सारी कंडीशंस में ड्राई स्किन है, ड्राई हेयर है, सूखी खांसी की तकलीफ़ है या शरीर में जो धातुएं हैं वो कम होने लग गई हैं, उन सारी कंडीशंस में ये बहुत अच्छा है। ये खट्टा होता है तो हार्ट पे बहुत अच्छा काम करता है। अब आयुर्वेद में जितने भी रस बोले हैं, मीठा, खट्टा, नमक, तीखा, कड़वा, कसैला, उसमें से जो अम्ल रस है, खट्टा रस है, वो हार्ट पे बहुत अच्छा काम करता है। तो इसके अंदर भी अम्ल रस होता है, इसलिए हार्ट को ताकत देने का काम करता है। तो आप में से ऐसे लोग जो कि वात पित्त प्रकृति के हैं, आवाज़ सुन के जो बहुत जल्दी घबरा जाते हैं, मतलब किसी ने उनसे ऊंची आवाज़ में बात कर ली या ज़ोर से कुछ बोल दिया, डांट दिया, तो बहुत जल्दी डरने लग जाते हैं। मारपीट का सीन देखा तो हार्ट रेट अचानक से बढ़ जाती है। जिनको एंजाइटी अटैक्स बहुत आते हैं कि ऐसे बॉडी कांपने लग जाती है, हार्ट रेट बढ़ जाता है या फिर पसीना छूटने लगता है, कई बार तो इतना डर हो जाता है कि चक्कर खा के गिर जाते हैं, श्वास बहुत ऊपर नीचे होने लग जाती है। ऐसी सारी कंडीशंस में आप एज अ टॉनिक के तौर पे अनानास आपकी डाइट में यूज़ जरूर कीजिए। और और ऐसे लोग जिनको यूरिन ठीक से नहीं होता है, यूरिन बहुत कम मात्रा में होता है, यूरिन में बहुत ज़्यादा जलन होता है, दुर्गंध होता है, वो चाहते हैं कि पेशाब खुल के लगे, ऐसे लोग भी खाने में अनानास का यूज़ कर सकते हैं। अब जो कच्चा अनानास मिलता है, मतलब जो बहुत थोड़ा बहुत ज़्यादा खट्टा वाला होता है, वो अनानास उन लेडीज़ के लिए या वो Pineapple उनके लिए ज़्यादा अच्छा है जिनको पीरियड ही नहीं आता है। तो जो लेडीज़ की ये तकलीफ़ है कि पीरियड बिल्कुल आता ही नहीं है, चार चार छः छः आठ आठ महीने हो जाते हैं, वो ऐसे में जो थोड़ा जो कच्चा अनानास या फिर Pineapple होता है जो कि थोड़ा बहुत ज़्यादा खट्टा होता है, अगर उसका जूस पीते हैं तो उनको अच्छे से पीरियड आ जाएगा। इसीलिए प्रेग्नेंट जो आप में से लेडीज़ होंगे उनको ये खाना अवॉइड करना चाहिए, क्योंकि अगर ये ज़्यादा खट्टा मतलब अगर रहा तो आपको मिसकैरेज जैसे इश्यूज भी कर सकता है। बट किन प्रेग्नेंट लेडीज़ के लिए अच्छा है कि सपोज डिलीवरी का टाइम आ गया है कि पेन when सब चालू हो गया है, बट ठीक से जो गर्भ है बाहर नहीं आ रहा है, तो उनको अगर ऐसे ही कच्चे अनानास का रस पी कर दिया तो ज़्यादा स्मूथ डिलीवरी होने में ये जो Pineapple है उन्हें हेल्प करता है। इसके एक और गुण बताते हुए इसे गुरु बोला है, मतलब पचने में भारी बोला है, इसलिए आप में से बहुत सारे लोग देखते होंगे कि अनानास खाने के बाद आपको थोड़ा ज़्यादा देर तक भूख नहीं लगती होगी, क्योंकि ये हैवी टू डाइजेस्ट होता है। इसके अंदर ब्रोमलिन नाम का एक तत्व होता है जो कि मांस का पाचन करता है, इसलिए बहुत सारे लोगों को आपने देखा होगा कि जो भी लोग नॉनवेज खाते हैं उसके साथ Pineapple यूज़ करते हैं, क्योंकि जो नॉनवेज होता है उसको ये डाइजेस्ट करने में जो ब्रोमलिन नाम का इसके अंदर एक तत्व होता है वो उसको मदद करता है। और इसकी एक और प्रॉपर्टी है, कृमिघ्न है, तो आप में से ऐसे लोग जिनको वर्म्स इन्फेक्शन बार बार होते रहता है वो भी अपने खाने में इसका यूज़ कर सकते हैं। तो ये वात पित्त वालों के लिए एज अ टॉनिक के तौर पे ये बहुत अच्छी दवा है, पर अगर इसे ज़्यादा मात्रा में खा लेंगे तो कई बार ये हैवीनेस भी पैदा करता है, तो उन लोगों को ये अवॉइड करना चाहिए। जिन लोगों को एसिडिटी जैसी तकलीफ़ है उन लोगों के लिए उतना अच्छा नहीं रहेगा, बट जो दुबले पतले कमज़ोर है या फिर एज अ रेगुलर हेल्थ के लिए एक से दो पीस तक आपको चलेगा अगर खट्टे रस से तकलीफ़ नहीं होती है तो।
पर अगर खट्टे रस से तकलीफ होती है तो इसे अवॉइड करना चाहिए। बाकी जो लोग वात वाले हैं, बहुत रूखा सूखा शरीर है, ड्राइनेस है, हार्ट को टॉनिक देना चाहते हैं, पेट वेट साफ करना चाहते हैं, वो अनानास के चार से छः पीसेस तक खाने के लिए इसे कट करके यूज़ कर सकते हैं। तो ये तो था Pineapple के बारे में जो ayurveda में बोला है। ये रस और रक्त दो धातुओं पे विशेष करके काम करता है, ठीक। और ऐसे आप कौन सी चीज़ के बारे में डिटेल्स देखना चाहते हैं कमेंट करके बता सकते हैं। तब तक के लिए स्वस्थ रहें, मस्त रहें।